इंडिया में अचानक से आई फ्लू तेजी से फैल रहा है इसको हम कंजक्टिव आइटेस भी कह सकते हैं क्योंकि आखों की कंजक्टिव मेंब्रेन पर इंफ्लेमेशन की वज़ास से होता है एक बीमारी के दो नाम कोई बात नहीं लेकिन हट तो तब हो गई जब लोग बोल रहे हैं कि ये देखने से भी फैल रहा है अब बीमारी है सुपरनेचरल पाबर नहीं मिल गए हैं तुम्हें जो तुम किसी को भी देखकर भसम कर दोगे खेर ये सब तो मित है लेकिन एक्चुल में ये शुरू कैसे हुआ इतना तेज वाइरल कैसे हुआ और इससे कैसे बचें ये सब आपको पताएंगे इसी वीडियो में उसके लिए वीडियो में अंट तक बने रहे है दरसल ये सटनली स्टार्ट हुआ है डिसेंटली हुई फ्लर्ड्स और आजकल मैक्सिमम सिटीज में बनी हुई हैवी रेनफॉल की वज़ा से एंवारनमेंट में बढ़ते हैवी मॉश्चर के साथ फैल रहे है ये इंफेक्शन बनाने वाले बैक्टेरिया एंड वाइरस और लोगों में इस कंजक्टिव आइटिस के चलते लाल आखे आखों में खुझली आखों का बहना और पल्खों पर सूजन के सिम्टम्स देखने को मिल रहे हैं लोगों में रैपिटली इस इंफेक्शन के फैलने का कारड नेकेड आइस से एक दूसरे को देखना नहीं बलकि कुछ इस प्रकार है पब्लिक स्विमिंग पूल में गोते मानने जाना इंफेक्टेड परसन का पब्लिक ट्रांस्पोर्ट में ट्रैवल करना आपके द्वारा किसी इंफेक्टेड परसन की टॉवल, उसका हैंकी या कोई अधर बलॉंगिंग्स यूज में आना नहीं नहीं ये नहीं मेरा मतलब इस से था फोर्ट इन मूस इंपोर्टेंट जब कोई इंफेक्टेड परसन अपनी आँखे खुजाए और उनी हातों को पब्लिक यूज वाली चीजों पर रखते जैसे की लिफ्ट के बटन्स, गेट का हैंडिल या स्टेयर्स के रेलिंग और फिर किसी अनौदर परसन का उस सर्फिस पर हात रखना और उसी हात को अपनी आँखों में डाल लेना लेकिन इससे बचें कैसे तो चलिए वो भी बता देते हैं जिनने अभी तक नहीं हुआ है वो लोग क्राउड में न जाएं हर पब्लिक यूज मैटेरियल को अपने हातों से न चुएं हैंड वाश करके हैंड हाईजीन मैंटेन करें जैसा कि आपने कोरोना काल में किया था आँखों में खुझली या आँखे लाल हो रही है तो इमीजीडली डॉक्टर को विजिट करें और जिन्हें हो चुगा है तो भाई वह लोग भी प्लेंश में न आजाएं और अपनी आखों को टच करके इधर उधर टच ना करें और अपनी ब्लॉंगिंग्स दूसरों को ना दें आप मेंसे मैक्सिमम व्यूवर्स ने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज इंफो टैंक चैनल को सब्सक्राइब करके बैल आइकन ओन कर लें क्योंकि हम आपके लिए ऐसी वीडियोज लाते रहते हैं